नमस्कार वेब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है पेश है आज की प्रमुख खबरें दिल्ली में आम आदमी पार्टी सरसट सीटों पर विजयी भाजपा तीन सीटों पर सिम्टी दिल्ली विधान सवा चुनाओं में सरसट फीटें जीत कर आपने नया इतिहास रच दिया है दिल्ली के राजपा यहां तीन सीटों पर सिम्ट कर रह गई है जबकि कांगरेस यहां खाता भी नहीं खोल पाई आपके महेंद्र कुमार यादव ने विकास पुरी सीट से सरवाधिक 70,000 से ज़्यादा बोटों से जीत दर्ज की है आपकी जीत के बाद नरेंद्र मोदी के धुर बिरोधी जदियो नेता नीतीश कुमार ने केजरिवाल को बढ़ाई दी और कहा कि भाजपा पूरे देश म पूरे जीत के लिए बढ़ाई दी है उन्होंने परोग शुरूप से मोदी पर निसाना साथते हुए कहा कि दिल्ली की जनता ने नतीजों से केंदर के सत्ताधारियों को कड़ा संदेश दिया है अब जनता की सेवा में जुट जाएं अरविंद केजरिवाल ने समर्सकों से कहा दिल्ली विधानसवा चुनाओं में एतियासिक जीत हांसिल करने के बाद आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरिवाल ने कहा कि दिल्ली की जनता ने कमाल कर दिया है उन्होंने समर्शकों से अपील की कि बिना अहंकार किये अब जन सेवा में जुट जाएं पटेल नगर में पार्टी का जा लेके बाहर भीर को संबोधित करते हूँ उन्होंने कहा कि भाजपा का जो हाल हुआ है उसके अहंकार की बज़े से हुआ है यदि हम भी एहंकार करेंगे तो जनता पांच साल बाद हमारी भी यही हालत करेगी केज़ीवाल ने कहा कि जनता के साथ मिलकर हम दिल्ली को ऐसा शहर बना देंगे जिस पर सभी को गर्व होगा मैं दिल्ली की जनता को सलाम करता हूँ आपकी आधी में किरनवेदी समेट कई दिगज धराशाई दिल्ली विधान सवा चुनाव में आपकी आधी में कई दिगज धराशाई हो गए भाजपा की मुख्य मंतरीपत की उमीदवार किरन वेदी भाजपा का गढ़ समझी जाने वाली कृष्णा नगर सीट से चुनाव हार गई उन्हें आपके S के बगदा ने 270 बोटों से हरा दिया इसके अलावा भाजपा के जगदीश मुखी, कांगरेस से भाजपा में आई कृष्णा तीरत, मिनुत कुमार बिन्नी, MF धीर भी चुनाव हार गए कांगरेस के बरिफ्ट नेता अजय माकन, पूरो मंतरी हारून यूसूफ, राफपती बड़ो मुखर जी की वेटी, शर्मिफ्टा मुखर जी, किरन वालिया अपनी जमानत भी नहीं बचा पाए कुल तिरेपन सीटे ऐसी रही जहां कांगरेस उम्मीदवारों की जमानत जब हो गई यह थे अब तक के मुखी समाचार, और जादा जानकारी की लोगिन कीजिए, हमारी वेबसाइट www.webdunia.com, नमस्कार